Everyone, my name is Manisha Bairagi, welcome to my channel MLT Education Point. आज का हमारा टॉपिक है Hemolytic Anemia, जो कि Hematology में आता है। इसी तरीके से प्रीवियस लेक्चर में हमने टाइप्स ऑफ Anemia के बारे में डिस्कस किया था, जिसमें Hemolytic Anemia हमारा बचा था, ठीक है। अ, तो आज हम डिस्कस कर रहे हैं किसके बारे में, Hemolytic Anemia में। सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन के बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो Hemolytic Anemia किसके कारण होता है? Due to excessive destruction of RBC and decrease the production of RBC. यानी किस वजह से एक्सेसिव डिस्ट्रक्शन, यानी कि आरबीसी का जो है बोन, आरबीसी कहाँ से, सेल्स कहाँ से बनती है हमारी, बोन मेरो से, ठीक है। तो बोन मेरो से क्या, क्या होता है कि आरबीसी का जो है वो डिस्ट्रक्शन होने लग जाता है, यानी कि आरबीसी का, अ, एक स्टेज होती है, ठीक है, मेच्योर होने की। तो वो क्या होता है कि मेच्योर न होने से पहले इमेच्योर स्टेज, स्टेज में ही क्या होने लग जाती है, डिस्ट्रक्शन उसका होने लग जाता है, यानी कि टूट के जो है वो निकलने लग जाती है, ठीक है। तो उस कंडीशन में भी होता है। And decrease production of RBC, यानी कि बोन मेरो से जो है आरबीसी का प्रोडक्शन जो है वो क्या होता है, कम हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। उस कंडीशन मेन जो है इसका यही होता है कॉज, एक तो डिस्ट्रक्शन ऑफ आरबीसी और production destruction, sorry excessive destruction of RBC और decrease production of RBC. Next है reduce life span, decrease the 13 days या लेस देन 13 डेज, यानी कि इसका लाइफ स्पान जो होता है वो लगभग कितना हो जाता है, 30 दिन हो जाता है। किससे, 120 दिन से, ठीक है। नॉर्मल लाइफ स्पान जो होता है वो आरबीसी का कितना होता है, 120 डेज होता है, तो वो डिक्रीज होके कितना हो जाता है फ्रेंड्स, कितना, 13 डेज, 30 डेज सॉरी, ठीक है। अब क्लासिफिकेशन इसका देखेंगे तो Hemolytic Anemia को कई भागों में डिवाइडेड किया गया है, ठीक है। तो मेन टू टाइप्स में डिवाइड किया गया है, एक तो है एक्सट्रिंसिक Hemolytic Anemia और एक है इंट्रिंसिक Hemolytic Anemia, ठीक है। एक्सट्रिंसिक को एक्वायर्ड Hemolytic Anemia भी कहा जाता है, it is also known as acquired hemolytic anemia. And intrinsic hemolytic anemia को इनहेरिटेंट Hemolytic Anemia भी कहा जाता है, जो मैंने यहाँ लिखा है, आल्सो कॉल्ड इनहेरिटेंट Anemia या it is known as inheritant hemolytic anemia. Okay friends, ठीक है। कोज्ड बाय, अब एक्सट्रिंसिक हम देखते हैं, एक्सट्रिंसिक क्या होता है तो नाम से समझ आ रहा है, यानी कि बाहर से, ठीक है, सेल्स के बाहर से होने वाला, यानी कि सेल को कोई बाहर से डिफेक्ट करने वाली जो होता है वो एक्सट्रिंसिक Hemolytic Anemia कहलाता है। किसके द्वारा होता है तो caused by destruction of RBC by external, external factor. मैंने अभी बताया कि एक्सटर्नल फैक्टर यानी कि बाहर से हो रहा है, ठीक है, कहीं और से, ठीक है। अब ये, ये भी बता रहा है कि डिस्ट्रक्शन होता है आरबीसी का एक्सटर्नल एक्सटर्नल फैक्टर के द्वारा, यानी कि बाहरी फैक्टर के द्वारा। अब वो बाहरी फैक्टर क्या-क्या हो सकते हैं, सच एज हो सकता है या तो केमिकल हो सकता है कोई, या फिर कोई ड्रग जो हम लेते हैं किसी, अ, जब कोई फॉरेन पार्टिकल एंटीजन हमारे अंदर इंटर करता है तो उसके प्रति क्या होती है, एंटीबॉडी बनती है। और जब कब होता है, यदि कोई एंटीजन फॉरेन पार्टिकल बाहर से अगर अपने अंदर अंदर इंटर करेगा तो वो क्या करता है, डिसीज कॉज कर सकता है, ठीक है, क्योंकि वो कोई बैक्टीरिया हो सकता है, वायरस हो सकता है, फॉरेन पार्टिकल जिसे हम कह सकते कह रहे हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कोई ड्रग लेते हैं या फिर कोई केमिकल लेते हैं, ठीक है, तो उसकी वजह से हो सकता है, या फिर कोई एंटीबॉडी के वजह से, ठीक है। तो वो एंटीबॉडी क्या करती है, हमारी सेल का डिस्ट्रक्शन करने लग जाती है, उस कंडीशन में भी एक्सट्रिंसिक Hemolytic Anemia हो सकता है, है ना। Also called auto immune hemolytic anemia. जो मैंने अभी एग्जांपल दिया एंटीबॉडी का, तो किस तरीके से एंटीबॉडी जो है हमारी सेल को इफेक्ट करती है, ठीक है, इसीलिए इसको ऑटो इम्यून Hemolytic Anemia, ये भी अभी मैं डिटेल में आगे बताऊंगी जब हम इसके टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे। तो ऑटो इम्यून हेमोलाइटिक क्या है, इसका शॉर्ट फॉर्म में अभी बता देती हूँ कि ऑटो इम्यून हेमोलाइटिक यानी कि जब हमारी सेल जो होती है वो हमारा नहीं सॉरी हमारी एंटीबॉडी जो होती है हमारी खुद की सेल को इफेक्ट करने लग जाती है। हमारी एंटीबॉडी का काम क्या होता है कि फॉरेन पार्टिकल एंटीजन जब हमारी बॉडी में इंटर करते हैं तो उनसे फाइट करने का काम होता है, यानी कि उनसे लड़ाई करके उनको किल करना, उनको मारने का काम होता है। लेकिन कभी-कभी किसी कंडीशन में क्या हो जाता है कि जो हमारी एंटीबॉडी जो होती है हमारी खुद के सेल को क्या करने लग जाती है, डिस्ट्रक्शन उसका करने लग जाती है, यानी कि उसको मारने लग जाती है। वो हमारी एंटीबॉडी को, हमारी सेल को पहचान नहीं पाती है, वो समझती है कि कोई फॉरेन पार्टिकल आया है। जैसे होता है ना हमारे घर में कोई कोई मेहमान आ जाते हैं तो अपन समझते हैं कि कोई और होगा, तो उसे क्या करते हैं, उनको इतना ध्यान नहीं रखते हैं, ठीक है, ठीक है। चलो अपन मेन काम पे आते हैं। हमारा कोज क्या क्या हो सकता है, इसके कारण क्या क्या हो सकता है, या तो लीवर फेल्योर हो सकता है या फिर रीनल डिसऑर्डर्स जो है वो हो सकता है, ठीक है। हमारे लीवर जो है वो फेल्योर हो सक-, हो सकता है, रीनल डिसऑर्डर्स हो सकता है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा इंट्रेंसिक Hemolytic Anemia. जिस तरीके से एक्सट्रिंसिक मैंने बताया था कि किन्हीं बाहरी कारण, बाहरी कारणों से या बाहरी एक्सटर्नल फैक्टर के द्वारा जो ये होता है, इसी प्रकार से इंट्रेंसिक फैक्टर यानी हमारी सेल के अंदर जो हमारी सेल का जो स्ट्रक्चर है, ठीक है, उस पर इफेक्ट होता है, ठीक है। Caused by defect in RBC themselves, यानी कि आरबीसी का स्ट्रक्चर्स पे जब, जब डिफेक्ट होने लग जाता है, ठीक है, आरबीसी के अंदर हो रहा है ये, यहाँ पे एक्सट्रिंसिक यानी कि आरबीसी के बाहर हो रहा था, ठीक है। हम्म, आगे बात करते हैं themselves, when one or more gene that control, यहाँ पे है ये जीन, सॉरी सॉरी वो मार्कर जो है वो सही से चल नहीं रहा है, ठीक है, जीन है ना, that control RBC productions don't function properly, यानी कि जीन क्या होता है फ्रेंड्स, जीन यानी कि जो क्या करता है हमारे जेनेटिक इंफॉर्मेशन को कैरी करने का काम होता है, ठीक है उसका। तो इसमें क्या होता है कि एक या एक से अधिक जीन जो होता है जो कि क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं हमारी आरबीसी के प्रोडक्शन को, यानी कि हमारे आरबीसी का जो प्रोडक्शन हो रहा है उसको कंट्रोल करते हैं, एक से अधिक जीन, उनमें क्या होता है, डोंट फंक्शन प्रॉपरली, यानी कि वो जीन क्या करते हैं, फंक्शन ही प्रॉपरली, यानी कि प्रॉपरली जो है वो काम नहीं कर पाते हैं, उनमें डिफेक्ट होने के कारण जो है वो आरबीसी का प्रोडक्शन जो है वो कंट्रोल नहीं हो पाता है और एक्सेसिव डिस्ट्रक्शन आरबीसी का होने लग जाता है, ठीक है। आल्सो कॉल्ड इनहेरिटेंट Anemia, हाँ इनहेरिटेंट Hemolytic Anemia. जिस तरीके से मैंने बताया था कि एक्वायर्ड यानी किसी बाहरी इंट्रिंसिक फैक्टर से यह प्राप्त हो रहा है, इसी प्रकार से इंट्रिंसिक जो होता है वो इनहेरिटेंट होता है, जो कि होता है किसके द्वारा, जीन, और जीन रिलेटेड होते हैं किससे, हमारे पेरेंट्स से, ठीक है, यानी कि वो हमारे एट बर्थ के समय हमको होता है इनहेरिटेंट ही प्राप्त होता है, यानी कि बर्थ से, जन्म से लेकर हमको प्राप्त होता है। अब डिफेक्ट हो सकता है आरबीसी में, ठीक है, तो किस कारण से होता है और कैसे होता है, ठीक है, और क्या-क्या डिसीज उसमें होती है। इंट्राकार्पस्कुलर और एक होता है एक्स्ट्रा कार्पस्कुलर। अब इंट्राकार्पस्कुलर जिस तरीके से मैंने बताया कि इंट्रेंसिक यानी कि सेल के अंदर, उसी तरीके से होता है इंट्राकार्पस्कुलर। कार्पस्कुलर का मतलब होता है सेल, ठीक है, इंट्राकार्पस्कुलर यानी कि सेल के अंदर होने वाला डिफेक्ट एंड एक्स्ट्रा कार्पस्कुलर यानी कि सेल के बाहर होने वाला डिफेक्ट। अब फर्स्ट वन हम इसमें देखते हैं, इंट्राकार्पस्कुलर में हमारा होता है मेम्ब्रेन डिफेक्ट, ठीक है, आरबीसी की मेम्ब्रेन में डिफेक्ट हो जाता है तो किस तरीके से उसका शेप चेंज हो जाता है। एक तो होता है स्पेरोसाइटोसिस, अभी इन सबके बारे में मैं डिटेल में बताऊंगी, अभी इनके नाम हेडिंग में लिखे हैं मैंने अभी बस, ठीक है। तो मेम्ब्रेन में अगर डिफेक्ट हुआ है तो आरबीसी का शेप चेंज होकर स्पेरोसाइटोसिस हो जाएगा, या फिर उसको इलेप्टोसाइटोसिस हो जाएगा, या फिर प्रॉक्सिमल नॉक्चुरल हीमोग्लोबिन यूरिया। एक और है जो मैं इसमें लिखना भूल गई थी, सीकल सेल Anemia, ठीक है, सीकल सेल Anemia, इसमें भी जो है आरबीसी का शेप क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, ठीक है। ये मेन होता है किसका, Hemolytic Anemia का, सीकल सेल Anemia, ठीक है। हम्म, कहाँ बात कर रहे थे, प्रॉक्सिमल नॉक्चुरल हीमोग्लोबिन यूरिया, ये सब हमारे कहाँ आते हैं, मेम्ब्रेन डिफेक्ट में, यानी कि आरबीसी की साइज में, आरबीसी की जो मेम्ब्रेन होती है उसमें डिफेक्ट होने के कारण होता है। ये कहाँ हो रहा है, सेल के अंदर हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट वन है मेटाबॉलिक डिफेक्ट, ये भी हमारे इंट्राकार्पस्कुलर में ही आता है। अब ये होता है किसकी वजह से, ईएमपी डेफिनेशन, ईएमपी डेफिशिएंसी, ठीक है, और G six pyruvate defici-, pyruvate kinase deficiency, इसकी वजह से होता है, ये मेटाबॉलिक डिफेक्ट होता है, ठीक है। अ, इसका होता है, एम्बेडेन मेयरनॉफ, मेयर ऑफ पथवे, ठीक है, जो कि अगर हम काम करता है ग्लाइकोलाइसिस की प्रोसेस जो होती है, जिसमें ग्लूकोज का क्या होता है, ब्रेकडाउन होता है, कार्बोहाइड्रेट का जब हम लेते हैं तो उसमें क्या होता है, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है, तो उस कंडीशन में मेटाबॉलिक में अगर यदि कोई डिफेक्ट है तो ईएमपी पथवे में भी डेफिशिएंसी हो सकती है। जब ग्लाइकोलाइसिस की जो प्रोसेस होती है उस पथवे को जो है ईएमपी पथवे कहा जाता है, ठीक है। या फिर G six glucose six phosphate deficiency की वजह से हो सकता है, या फिर पाइरुवेट काइनेस डेफिशिएंसी, ये सब हमारे काई में आते हैं, उसी ग्लाइकोलाइसिस की प्रोसेस में आते हैं। पाइरुवेट काइनेस जो लास्ट में जब जाके पाइरुवेट बनता है, G six G six P D deficiency, ये भी हमारी ग्लाइकोलाइसिस के प्रोसेस में आता है। यानी कि हमारी ग्लाइकोलाइसिस की पूरी प्रोसेस जो होती है वो मेटाबॉलिक से कनेक्टेड है, ठीक है। तो मेटाबॉलिक डिफेक्ट अगर होगा तो इनमें भी कहीं ना कहीं डिफेक्ट आ ही जाता है, ठीक है। तो उसकी वजह से भी क्या हो सकता है, Hemolytic anemia हो सकता है। सेकेंड वन है एक्स्ट्रा कार्पस्कुलर Hemolytic anemia. अब ये होता है किसके कारण, इम्यून डिसऑर्डर्स के कारण। इम्यून डिसऑर्डर्स यानी कि इम्यूनिटी हमारी, उसमें हमारी एंटीजन हो गया, एंटीबॉडी हो गया, उनके कारण, ठीक है। वो होती है या तो एबीओ इनकम्पेटिबिलिटी के कारण। एबीओ इनकम्पेटिबिलिटी यानी कि हम जब ब्लड का ट्रांसफ्यूज़न करते हैं, ठीक है, अगर हमने प्रॉपर तरीके से उनका ब्लड ग्रुप चेक नहीं किया हो, ठीक है, अगर जैसे पॉजिटिव वाले को आप वापस पॉजिटिव ही सॉरी पॉजिटिव वाले को अगर आप नेगेटिव चढ़ा देते हो, ठीक है, तो उसमें क्या होता है कि उसके प्रति एंटीबॉडी बनी हुई नहीं होती है, तो वो उसकी आरबीसी को क्या करती है, उसका डिस्ट्रक्शन कर देती है, उसको ख़त्म कर देती है, ठीक है। या फिर आर एच इनकम्पेटिबिलिटी, यहाँ पे भी यही है आर एच इनकम्पेटिबिलिटी, ये किसके कारण हो सकता है, तो ये हो सकता है मदर के कारण, ठीक है। जब मदर जो है वो प्रेग्नेंट होती है, उस उस उसमें क्या होता है, यदि बेबी जो होता है वो क्या होता है, आर एच पॉजिटिव होता है, और यदि मदर नेगेटिव होती है, ठीक है, तो उसके कारण जो होता है फर्स्ट प्रेगनेंसी में तो कुछ नहीं होता है, लेकिन सेकेंड प्रेगनेंसी में जो है उसके प्रति आ, क्या होती है, एंटीबॉडी मदर में बन जाती है, और उसमें भी आ, उस कारण से भी Hemolytic anemia हो सकता है, ठीक है। सो नेक्स्ट है ऑटो इम्यून Hemolytic anemia, जो मैंने अभी यहाँ पे बताया कि ऑटो इम्यून Hemolytic anemia यानी कि जब हमारी एंटीबॉडी हमारी खुद की सेल को पहचान नहीं पाती है तो उस कंडीशन में भी Hemolytic anemia हो सकता है, या फिर प्रॉक्सिमल कॉल्ड हीमोग्लोबिन यूरिया। ये हो गया हमारा मेन मेन पार्ट। अब हम इन सब के बारे में डिटेल में पढ़ लेते हैं इसके आगे, ठीक है। तो हमारा क्या पढ़ेंगे हम, Hemolytic anemia के टाइप्स, ठीक है। हाँ, तो जिस तरीके से हमने अभी इनके टाइप्स के बारे में, Hemolytic anemia के बारे में डिस्कस किया था, इसी प्रकार से अब इनके टाइप्स के बारे में देखते हैं। इससे पहले मैं आपको टाइप्स बताने से पहले इसकी लेबोरेटरी फाइंडिंग बता देती हूँ कि आरबीसी का जो है वो शेप किस तरीका होता है और उसमें क्या क्या फाइंडिंग आती है, ठीक है। तो लेबोरेटरी फाइंडिंग में हम फर्स्ट वन देखते हैं reticulocytosis. Reticulocytosis means excessive destruction of RBC. RBC का डिस्ट्रक्शन जो है वो इसमें क्या होता है, Hemolytic anemia बढ़ जाता है। तो डिस्ट्रक्शन कैसे होगा, अगर वो आरबीसी जो है वो बोन मेरो में इमेच्योर आरबीसी अगर टूटेगी तो उसमें आरबीसी के मेच्योर होने से होने मेच्योर होने की पहली स्टेज से उससे पहले की जो स्टेज होती है वो रेटिकुलोसाइट काउंट होती है, ठीक है। रेटिकुलोसाइट काउंट करते हैं ना अपन, तो वो जो होती है आरबीसी के मेच्योर होने से पहले की स्टेज जो होती है, ठीक है। अगर इमेच्योर आरबीसी का डिस्ट्रक्शन अगर पेरिफेरल ब्लड में होगा तो उसमें क्या होगी, रेटिकुलोसाइट काउंट भी बढ़ेंगे, क्योंकि रेटिकुलोसाइट काउंट क्या है, इमेच्योर स्टेज स्टेज है किसकी, आरबीसी की, ठीक है। साइटोसिस यानी कि इंक्रीज होना है ना, एक होता है पीनिया वर्ड भी होता है, ठीक है। तो पीनिया में होता है कि डिक्रीज होता है, मतलब जैसे ल्यूकोसाइटोपीनिया हो गया, ठीक है, तो उसमें क्या ल्यूकोसाइटोसिस होता है ना, तो उसमें क्या होता है कि डब्ल्यूबीसी जो होती है वो इंक्रीज होती है, और पीनिया अगर होता है तो उसमें क्या होती है, डिक्रीज होती है। उसी तरीके से है साइटोसिस, ठीक है।
तो उसमें साइटोसिस में क्या होगा, इसका जो है रेटिकुलोसाइट काउंट जो होता है वो बढ़ जाता है, ठीक है। एलडीएच जो इंक्रीज, लैक्टेट डिहाइड्रोजिनस जो होता है वो भी क्या होता है, इंक्रीज होता है, बढ़ा हुआ मिलता है। ऑस्मेटिक फ्रिजिलिटी जो कि हमारे मेंटेन होती है किसकी, ब्लड में एल्बुमिन के द्वारा, ठीक है, तो वो भी क्या होती है, इंक्रीज हो जाती है। सिकल सेल सिंड्रोम इसमें दिखाई देते हैं, यानी कि आरबीसी का शेप जो होता है इसमें चेंज हो गया, आरबीसी का मेन शेप जो होता है वो कैसा होता है, सॉरी इस तरीके का शेप होता है, जिसे क्या कहते हैं, बाइकॉनकेव या डिस्क शेप, ठीक है। डिस्क लगी हुई होती है ना, तो वो इसी शेप की होती है, बाइकॉनकेव या डिस्क शेप होता है, तो उसमें वो चेंज होके कैसा हो जाता है, लीफ शेप, ठीक है। जैसे हाफ मून, हाफ मून जो होता है ना, ये इस तरीके का, ठीक है, हाफ मून शेप जो होता है इस तरीके का हो जाता है, या फिर जो होता है वो लीफ शेप एक पत्ती के जैसा दिखाई देता है, ठीक है। स्प्लीन एंड लीवर जो होता है इनलार्जमेंट होता है, क्योंकि क्या होता है कि जब हीमोलाइसिस होता है तो मेन प्लेस जो होता है आरबीसी का वो क्या होता है, स्प्लीन होता है और लीवर होता है, ठीक है। तो अगर डिस्ट्रक्शन उसका ज़्यादा होगा तो आरबीसी क्या होगी, बढ़ेगी, लेकिन वो जाएगी कहाँ, स्प्लीन में। अगर उसका काउंट जो होता है वो इंक्रीज होगा तो उस तरी उस कंडीशन में स्प्लीन जो होता है वो भी हमारा इंक्रीज हो जाता है, और लीवर जो होता है वो भी इंक्रीज यानी बढ़ा हुआ, इनलार्ज जो होता है उसका बढ़ा हुआ मिलता है, ठीक है। एक होता है एमसीवी, एमसीएच जो होता है वो इंक्रीज हो जाता है, मीन्स कार्पस्कुलर वॉल्यूम और मीन्स कार्पस्कुलर हीमोग्लोबिन जो होता है वो क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। और जॉइंडिस, जॉइंडिस भी होता है, क्यों क्या होता है कि बिलीरुबिन जो हमारे बढ़ा हुआ मिलता है तो उस कंडीशन में भी जॉइंडिस होता है। लेकिन इसमें भी बिलीरुबिन के भी स्टेज होती है, एक तो होता है अनकंजुगेटेड और एक होता है कंजुगेटेड बिलीरुबिन। लेकिन इस कंडीशन में क्या होता है कि अनकंजुगेटेड बिलीरुबिन जो होता है वो अनकंजुगेटेड बिलीरुबिन जो होता है वो क्या होता है, बढ़ा हुआ मिलता है, ठीक है, इसीलिए इसमें जॉइंडिस भी कह सकते हैं। अब मैंने अभी आपको टाइप्स बताए थे कि आरबीसी जो होता है एक तो मेम्ब्रेन डिफेक्ट होता है इसमें, या फिर मेटाबॉलिक डिफेक्ट हो सकता है। फर्स्ट वन हम देखते हैं metabolic sorry membrane defect. RBC के मेम्ब्रेन यानी कि आरबीसी के साइज में क्या क्या डिफेक्ट आ सकता है। फर्स्ट वन देखते हैं स्पेरोसाइटोसिस। अब क्या होता है स्पेरोसाइटोसिस, नाम से समझ में आ रहा है कि स्फेरिकल यानी कि साइज उसकी स्फेरिकल हो जाती है, ठीक है, सॉरी उसका शेप जो होता है वो स्फेरिकल हो जाता है ना, यानी कि बड़ा हुआ शेप होता है, थोड़ा सा उभरा हुआ होता है और स्फेरिकल जैसा दिखता है। इसमें है फर्स्ट ये जो होता है ऑटोसोमल डोमिनेंट डिसऑर्डर्स होता है, यानी कि ऑटोसोमल एक तो इनहेरिटेड होता है यानी कि एट बर्थ हमको प्राप्त होता है, डोमिनेंट होता है, डोमिनेंट को एक और हम हिट्रोजाइगस भी क्या कहते हैं, क्या कहते हैं फ्रेंड्स, हिट्रोजाइगस, यानी कि ये जो होता है केवल एक पेरेंट्स से होता है, है ना, या तो हमको दोनों पेरेंट्स के अगर जीन में कोई डिफेंट डिफेक्ट होगा तो उसके कारण भी हो सकता है या फिर किसी एक पेरेंट की वजह से भी हो सकता है। तो जो एक पेरेंट की वजह से होता है वो डोमिनेंट कहलाता है या फिर हेटेरोजाइगस कहलाता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, ऑटोसोमल इनहेरिटेंट होता है और हेटेरोजाइगस या डोमिनेंट जो होता है यानी कि किसी एक पेरेंट्स के द्वारा प्राप्त होता है वो ऐसा डिसऑर्डर्स होता है। रेड सेल जो होती है वो शो करती है स्पेरोसाइट्स, यानी कि जब हम क्या करते हैं स्मीयर बनाते हैं ना, जब काउंट हम करते हैं रेटिकुलोसाइट काउंट या आरबीसी काउंट या जो भी देखते हैं तो उसमें क्या करते हैं हम स्मीयर बनाते हैं, फिर उसकी स्टैनिंग करते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या होती है, रेड सेल जो हमारी बाइकॉनकेव को छोड़ के स्पेरोसाइट जैसी दिखती है, ठीक है, स्पेरिकल शेप जैसी दिखती है। Defect in structural protein called spectrin. अब ये स्पेरिकल शेप में या स्पेरोसाइट जो होते हैं रेड सेल में क्यों दिखाई देते हैं, क्योंकि क्या होता है कि स्ट्रक्चरल प्रोटीन जो होता है वो सेल में क्या होता है उसमें डिफेक्ट होने के कारण। अब वो स्ट्रक्चरल प्रोटीन कौन सा होता है तो स्पेक्ट्रिन। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, point of view exam, main exam के लिए भी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी, ठीक है। स्पेरोसाइट पूछ सकते हैं कि कौन से प्रोटीन के कारण होता है तो स्पेक्ट्रिन के कारण, ठीक है, क्लियर है। लेबोरेटरी फाइंडिंग देखते हैं इसमें क्या क्या हो सकता है। तो इंक्रीज एलडीएच, मैंने अभी बताया था कि Hemolytic anemia में एलडीएच जो होता है, लैक्टेट डीहाइड्रोजनेज जो होता है वो बढ़ा हुआ मिलता है, ठीक है। तो वो किस कंडीशन में, स्पेरोसाइट की कंडीशन में जो है वो इंक्रीज होता है। हाइपर बिलीरुबिनेमिया यानी कि बिलीरुबिन जो होता है वह क्या होता है, बढ़ा हुआ मिलता है इसमें। रेटिकुलोसाइट काउंट भी हाई हो गया क्योंकि इमेच्योर आरबीसी का डिस्ट्रक्शन हो रहा है। ओके, एमसीवी एमसीएच जो होता है इस कंडीशन में क्या होते हैं, नॉर्मल रहते हैं, लेकिन इस कंडीशन में एमसीएचसी जो होता है वो इंक्रीज हो जाता है, यानी कि means corpuscular haemoglobin concentration, haemoglobin की कंसंट्रेशन वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। लेकिन एमसीवी यानी कि वॉल्यूम जो होती है वो कम रहती है, हीमोग्लोबिन भी कम रहता है, बट उसकी कंसंट्रेशन सांद्रता जो है उसकी बढ़ जाती है। सेकेंड वन बात करते हैं पायरुवेट काइनेस डेफिशिएंसी, यह भी मेम्ब्रेन डिफेक्ट में हमारा आता है, ठीक है। इसमें भी आरबीसी की साइज में या शेप में जो होता है वो डिफेक्ट हो जाता है। तो ये किसके कारण होता है, पायरुवेट काइनेस। अब पायरुवेट काई में आता है तो पायरुवेट आता है हमारा किसमें, एंजाइम डिफेक्ट जो ग्लाइकोलाइसिस की प्रोसेस होती है उसमें आता है, ठीक है। Enzyme defect in EMP pathway, sorry मैंने मेम्ब्रेन डिफेक्ट बताया है, मेम्ब्रेन डिफेक्ट के कारण नहीं होगा, ये होगा मेटाबॉलिक डिफेक्ट के कारण, क्योंकि ग्लाइकोलाइसिस की प्रोसेस जो होती है वो मेटाबॉलिक में आती है, ठीक है। ये इसके बाद ये आएगा, बट कोई बात नहीं, ये समझ लो इससे पहले। Enzyme defect in EMP pathway, EMP pathway जो होता है यानी कि ग्लाइकोलाइसिस की प्रोसेस जो होती है उसमें जब हमारा पायरुवेट बनता है, ठीक है, तो उसमें अगर कोई डिफेक्ट होगा यानी कि उस एंजाइम की अगर कमी होगी, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, उसके कारण जो है वो पाइरुवेट काइनेज डेफिशिएंसी हो सकती है। Lack of pyruvate kinase red cell decrease formation of ATP. But जो होता है वो पाइरुवेट काइनेस जो होता है वो डिक्रीज होता है किसके कारण, फॉर्मेशन ऑफ एटीपी, है ना, sorry lack of red cell. अगर यदि पाइरुवेट काइनेस डेफिशिएंसी की कमी हो जाएगी तो फॉर्मेशन ऑफ एटीपी, एटीपी का फॉर्मेशन जो है वो भी कम होगा, ठीक है। सेवियर, अगर ये सेवियर कोशिश अगर हो जाता है, एक तो होता है माइनर होता है, ठीक है, अगर माइनर Anemia किसी को होता है, और एक होता है सेवियर। अगर सेवियर कंडीशन इसकी आ जाती है तो उसमें क्या करना पड़ता है आपको, ट्रांसफ्यूज़न रेगुलर ब्लड, यानी कि रेगुलर ब्लड ट्रांसफ्यूज़न की रिक्वायर्ड होती है इसमें। लेबोरेटरी फाइंडिंग देख सकते हैं, लेबोरेटरी फाइंडिंग में क्या क्या होता है, पीबीएस यानी कि पेरिफेरल ब्लड स्मीयर जब हम बनाते हैं तो उसमें क्या होता है, मैक्रोसाइटोसिस। मैक्रो मतलब होता है बड़ा हुआ या ज़्यादा, और एक होता है माइक्रो, माइक्रो मतलब होता है कम, ठीक है। तो साइटोसिस मतलब होता है सेल, यानी कि सेल की साइज जो होती है वो क्या होती है, बड़ी हुई मिलती है। पॉलीसाइथेमिया यानी कि एनी आरबीसी जो होती है वो जब इंक्रीज होती है तो उसे पॉलीसाइथेमिया कहा जाता है, और जब डिक्रीज होती है तो Anemia कहा जाता है। रेटिकुलोसाइटोसिस, वही रेटिकुलोसाइटोसिस, रेटिकुलोसाइट काउंट जो होता है वो क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है। अब ये मेम्ब्रेन डिफेक्ट में देखते हैं सीकल सेल Anemia, ठीक है। सीकल सेल Anemia क्या होता है friend, it is a homozygous. अभी मैंने बताया था कि डोमिनेंट है ना, डोमिनेंट को मैंने हिट्रोजाइगस कहा था, उसी तरीके से ये होता है होमोजाइगस। होमोजाइगस को हम क्या कहेंगे, रेसेसिव, ठीक है। जिस तरीके से डोमिनेंट इसको कहा जाता है उसी तरीके से होमोजाइगस को क्या कहा जाता है, रेसेसिव। अभी सर्दी वगैरह वैसे तो जाने वाली है, पर फिर भी पता नहीं क्यों गले में खराश हो रही है, थोड़ा कॉम्प्रोमाइज कर लेना। Okay, homozygous state of HbS in red blood cells. आपको पता है हीमोग्लोबिन जो होता है एक तो एचबीएफ होता है और एक एचबीएस होता है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि HbS in red cell, red cell में जो एचबीएस होता है ना उसमें क्या होता है, उसका शेप जो होता है चेंज हो जाता है आरबीसी का एचबीएस में डिफेक्ट होने के कारण, ठीक है। एबनॉर्मलिटीज इन बीटा चेन, अब हीमोग्लोबिन में जो है वो बीटा चेन और अल्फा चेन होती है, ठीक है। अब ये बता रहा है कि एबनॉर्मलिटीज इन बीटा चेन, यानी कि बीटा चेन में बन चेन जो होती है वो किससे मिलकर बनी होती है, एमिनो एसिड से, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होते हैं, एमिनो एसिड किस प्रकार से वो चेन बनी होती है ना, ठीक है, इस प्रकार से चेन बनी हुई होती है। अब उसमें क्या होता है कि जैसे कि एग्जाम्पल के तौर से जीएजी और जीटीजी जैसे मैंने बताया, ठीक है। तो यहाँ पे इसी प्रकार से एक और बनाई होता है, एग्जाम्पल दे रही हूँ, यहाँ दे देती हूँ जी, ठीक है। अगर ये है, है ना, तो यहाँ पे जो ये ग्लूटामिक है, यहाँ पे क्या आ जाता है, वलाइन आ जाता है, ठीक है। यहाँ पे क्या आ जाता है, वलाइन आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, बीटा चेन जो इसी तरह प्रकार से पूरी चेन बनी हुई होती है वो अमीनो एसिड की, ठीक है। ये जैसे ये बनी हुई है ना, इसी प्रकार से ये भी बनी हुई होती है, ठीक है, तो यहाँ पे ये ग्लूटामिक है ना, तो यहाँ पे क्या आ जाता है, वलाइन आ जाता है। तो ये क्या होती है, एबनॉर्मेलिटीज हो रही है, क्योंकि यहाँ पे ग्लूटामिक होना चाहिए, तो वलाइन कैसे आ गया, जैसे हमारी सीट है आप कैसे बैठ गए, उस तरीके से, ठीक है। तो एबनॉर्मेलिटीज इन बीटा चेन की वजह से क्या होता है, सीकल सेल Anemia होता है। Substitutions of valine for glutamic acid, जो ही मैंने अभी बताया कि सब्सटीट्यूशन आ जाता है, वलाइन आ जाता है किसके लिए, ग्लूटामिक एसिड के लिए। शेप इसका कैसा होता है, तो लीफ शेप। जब भी मैंने अभी बताया था आपको कि आरबीसी का शेप जो होता है वो बाइकॉनकेव या डिस्क शेप का होता है, तो वो जो होता है हाफ मून शेप, जैसे आधा चंद्रमा दिखाई देता है ना, एक तो पूरा दिखाई देता है और एक हाफ दिखाई देता है, सभी ने देखा होगा तो ना। तो उसके तब या फिर आपने पत्ती देखी होगी, पत्ती का शेप भी इसी प्रकार का होता है, किसी किसी सभी पत्तियों की बात नहीं कर रही हूँ, है ना, तो कोई कोई पत्तियां जो होती है वो इस शेप की दिखाई देती है, तो लीफ शेप की दिखाई देती है। अब वो क्यों होती है, ओटो टेंशन के डिक्रीज होने के कारण, ठीक है। ऑक्सीजन टेंशन जब डिक्रीज हो जाता है तो उसके कारण क्या होता है, लीफ शेप इसका हो जाता है। अब इसमें लाइफ स्पान जो होता है 120 डेज आरबीसी का लाइफ स्पान होता है, तो वो रिड्यूस होके कितना हो जाता है फ्रेंड्स, 8 टू 10 डेज, यानी कि 8 से 10 दिन जो इसका लाइफ स्पान रह जाता है केवल। इसीलिए आरबीसी का शेप बिल्कुल इतना सा रह जाता है, बेचारी इतनी बड़ी होती है इतनी सी दिखने लग जाती है, क्यों, क्योंकि इसका लाइफ स्पान ही बेचारी 8 से 10 डेज हो गया है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा मेम्ब्रेन डिफेक्ट के बारे, बारे में। अब हम डिस्कस करते हैं मेटाबॉलिक डिफेक्ट के बारे में। जो मेटाबॉलिक डिफेक्ट अभी मैंने बताए हैं आपको, ठीक है, उनके बारे में डिस्कस करते हैं। हम्म, जिस तरीके से हमने अभी पढ़ा, ठीक है, लास्ट हमारा बचा था मेटाबॉलिक डिफेक्ट में। मेटाबॉलिक डिफेक्ट में एक और आता है हमारा जी सिक्स पी डी डेफिशिएंसी। जैसे अभी मैंने आपको बताया कि पाइरुवेट काइनेस डेफिशिएंसी, ठीक है, वो क्या होता है, पाइरुवेट की वजह से डेफिशिएंसी के कारण होता है, ठीक है, जिसमें मेटाबॉलिक डिफेक्ट अगर हो जाता है तो ये है G six P D deficiency, glucose six phosphate dehydrogenase, जो क्या करता है ग्लाइकोलिसिस में होता है। ग्लाइकोलिसिस प्रोसेस आपने पढ़ी होगी, उसमें ग्लूकोज सिक्स फास्फेट भी होता है, ठीक है। तो उसकी डेफिशिएंसी के क्या क्या के कारण क्या क्या होता है, ये इनहेरिटेड होता है एंड एंजाइम डेफिशिएंसी होता है। ग्लूकोज सिक्स फास्फेटेज डिहाइड्रोजनेस जिसके भी पीछे ए ए सी लगा होता है तो हम उसे एंजाइम कहते हैं, ये सभी को पता होगा, ठीक है। ए एस ई अगर लगा होता तो मैंने प्रीवियस वीडियो में भी ये आपको बताया था, ठीक है। ए सी लगा होता है तो अगर उसे लगा हुआ है अगर तो उसे एंजाइम कहा जाता है, ठीक है। इनहेरिटेंट होता है यानी कि जन्म से एट बर्थ से आपको प्राप्त होता है एंड एंजाइम की डेफिशिएंसी के कारण होता है, तो वो एंजाइम कौन सा है, glucose six phosphate dehydrogenase. Gene X link यानी कि अगर इनहेरिटेंट होता है तो जीन जो होता है वो एक्स लिंक्ड होता है, ठीक है। एंजाइम एच एम पी पथवे यानी कि एच एम पी पथवे जो है हमारा, उसमें क्या होता है, ग्लूकोज सिक्स फास्फेट डेफिशिएंसी जो होती है एक एंजाइम की, तो वो एच एम पी पथवे में होता है, ठीक है। हिंज बॉडी सीन होती है इसमें, हिंज बॉडी यानी कि हमारे हीमोग्लोबिन जो होता है, हीमोग्लोबिन का कलर जो होता है वो थोड़ा रेड्यूस हो जाता है, ठीक है। तो उस कंडीशन में हिंज बॉडी दिखाई देती है। यूजली अकर इन मेल, ये कहाँ होता है, यूजली जो होता है वो मेल में ज़्यादा दिखाई देता है देन फीमेल से, ठीक है। Five percent glycolysis by this pathway, five percent glycolysis जो होता है वो इस पथवे के द्वारा होता है, बाकी का जो होता है वो ईएमपी पथवे के द्वारा होता है। ईएमपी पथवे मैंने अभी बताया था पायरुवेट काइनेस डेफिशिएंसी में, ठीक है। इसी तरीके से इसमें एचएमपी पथवे होता है। हेक्सोस मोनो फास्फेट पथवे, ठीक है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, हेक्सोस मोनोफॉस्फेट पथवे। हम्म, नेक्स्ट अब ये तो हो गया हमारा इनहेरिटेड, यानी कि इनहेरिटेड मैंने आपकी दो चीजें बताई थी, एक तो होता है इनहेरिटेड और एक होता है एक्वायर्ड। अब हमने इनहेरिटेड के बारे में पढ़ लिया है, अब हम पढ़ते हैं एक्वायर्ड के बारे में, ठीक है, जो कि हमें प्राप्त होता है किसी अदर कारण से होता है, ठीक है। ये होता है इम्यूनो Hemolytic Anemia या फिर इसे ऑटो इम्यून Hemolytic Anemia भी कहा जाता है, ठीक है। फर्स्ट वन देखते हैं एंटीबॉडी फ्रॉम अगेंस्ट आरबीसी। ये एंटीबॉडी यानी कि हमारी आरबीसी के ऊपर क्या प्रेजेंट होता है, एंटीजन प्रेजेंट होता है। जब भी हम ब्लड ग्रुप लगाते हैं, ठीक है, तो उसमें क्या करते हैं हम एंटीबॉडी डालते हैं हमारी आरबीसी के ऊपर, जो कि उसके ऊपर एंटीजन प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब इम्यूनो Hemolytic Anemia जो होता है वो टू टाइप्स का होता है। कौन कौन से टाइप्स का होता है, एक तो होता है ऑटो इम्यून और एक होता है एलो इम्यून। ऑटो इम्यून क्या होता है friends, against his own red red cell. मैं जब आपको Hemolytic Anemia फर्स्ट में अभी बताया था तो उसमें आप, मैंने आपको बताया था कि पेशेंट के अंदर जो होती है वो आरबीसी जो होती है उसको वो एंटीबॉडी जो होता है खुद की आरबीसी को किल करने लग जाती है, उस एंटीजन को पहचान नहीं पाती है, ठीक है। हमारी रेड ब्लड सेल के ऊपर एंटीजन प्रेजेंट होता है, वो जो एंटीबॉडी होती है हमारी बॉडी के अंदर वो हमारी रेड सेल के एंटीजन को पहचान नहीं पाती है और किल कर देती है। उस कंडीशन को कहा जाता है ऑटो इम्यून हीमो हाँ sorry auto immune hemolytic anaemia. ये पेशेंट के अंदर ही हो रहा है, अंदर ही एंटीजन बन एंटीबॉडी बनती है अपने सेल के अंदर ही, क्या करती है उसकी उसके एंटीजन को या आरबीसी को किल कर देती है, ठीक है। नेक्स्ट है allo immune antibody against directed foreign red cells, यानी कि जब ट्रांसफ्यूजन रिएक्शन हो जाती है। मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि अगर हम ब्लड ट्रांसफ्यूज करते हैं, हमने अगर ब्लड ग्रुप सही से टेस्ट नहीं अगर उसके लगाए हैं ब्लड ग्रुप के, और कहीं ना कहीं ऐसे एंटीजन होते हैं जो कि क्या करते हैं, एंटीबॉडी जो होती है वो शो नहीं होती है, एग्लूटिनेशन शो नहीं करती है, ठीक है। तो उस कंडीशन में ट्रांसफ्यूजन रिएक्शन अगर हो जाती है तो वो क्या होते हैं, फॉरेन एंटीजन होता है, फॉरेन एंटीबॉडी होती है, ठीक है, अगेंस्ट होती है किसके, रेड ब्लड सेल के कारण, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा प्रोक्सिमल कॉल्ड हीमोग्लोबिन यूरिया, ठीक है। अब प्रोक्सिमल और एक और है हमारा प्रोक्सिमल नॉक्चुरल हीमोग्लोबिन यूरिया, जो अभी मैं यहाँ बताऊंगी। अब एक तो एंटीबॉडी होती है कोल्ड एंटीबॉडी होती है और एक होती है वार्म एंटीबॉडी। यानी कि क्या होता है, कोल्ड एंटीबॉडी में क्या होता है, जब टेम्परेचर जो होता है वो लो होता है, यानी कि फोर डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर मैंने लिखा है, यहाँ पे क्या होती है बाइंड कर जाती है, ये फोर डिग्री सेल्सियस पे ही होगा।
ठीक है, हमारा नॉर्मल बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस होता है, तो उस कंडीशन में ये नहीं होगा। जब टेम्परेचर जो होता है वो 4 डिग्री सेल्सियस होता है तो उस कंडीशन में जो होता है हमारे कॉम्प्लीमेंट जो प्रेजेंट होते हैं वो क्या करते हैं, बाइंड कर जाते हैं। ठीक है, इट कहाँ पे, लो टेम्परेचर 4 डिग्री सेल्सियस। ये किसमें होता है, most in child by viral infection. किसके द्वारा होता है, वायरल इन्फेक्शन के द्वारा। बच्चों में थोड़ी वायरल इन्फेक्शन जो होता है वो ज़्यादा होता है। ठीक है, मेन हो जाता है, मेन होता है, इसलिए मोस्टली इन चाइल्ड में होता है। इसको और क्या कहा जाता है, proximal cold haemoglobin urea. Important है point of view exam, main exam and point of view competition exam. ठीक है, इसको क्या कहा जाता है, डोनेट डोनेट लैंडस्टीनर एंटीबॉडी। बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में, याद रखना फ्रेंड्स, क्या कहा जाता है, Donath Landsteiner antibody. Okay, clear है। Proximal cold haemoglobin urea, intravascular haemolysis, यानी कि हमारे वेंस के अंदर जो होता है हीमोलाइसिस होता है, तो इस वजह से क्या होता है, हीमोग्लोबिन यूरिया, यानी कि हीमोग्लोबिन क्या होता है हमारे यूरिन में जो होता है वो प्रेजेंस होता है, क्योंकि क्या होता है वेन के अंदर जो होता है हीमोलाइसिस होता है। नेक्स्ट हमारा है पीएनएच, प्रोक्सिमल हाँ proximal nocturnal haemoglobin urea, proximal nocturnal haemoglobin urea. Okay, defect in rare haemolysis intravascular, इसमें भी इंट्रावास्कुलर होता है हीमोग्लोबिन यूरिया। यूरिन जो होता है वो सॉरी हीमोग्लोबिन जो होता है वो यूरिन में दिखाई देता है। नॉक्चुरल, नॉक्चुरल से समझ में आ रहा होगा नाइट, ठीक है, यहाँ पे हो रहा है कोल्ड यानी कि लो टेम्परेचर पे, बट यहाँ पे ये बता रहा है कि नॉक्चुरल यानी कि नाइट में, ठीक है, अकर्ट एट नाइट मैंने लिखा भी है। डिफेक्ट इन रेयर हीमोलाइसिस होता है, इंट्रावास्कुलर होता है, वेन के अंदर होता है, बट मोस्टली कब होता है, नाइट में होता है, इसीलिए इसको नॉक्चुरल कहा जाता है। Acquired defect of RBC membrane, ठीक है, कब होता है, एक्वायर्ड होता है, ये मैंने आपको बताया, इससे पहले हमने इनहेरिटेंट पढ़ा था, ये होता है एक्वायर्ड होता है, प्राप्त होता है, और डिफेक्ट आता है कहाँ पे, आरबीसी की मेम्ब्रेन में। ठीक है, लेबोरेटरी फाइंडिंग इसमें क्या क्या होती है, तो डब्ल्यूबीसी काउंट जो होता है वो क्या होता है, डिक्रीज हो जाता है, प्लेटलेट काउंट भी डिक्रीज हो जाता है, रेटिकुलोसाइट काउंट भी डिक्रीज हो जाता है। टेस्ट इसके लिए कौन सा लगाया जाता है इसको डेमोन्स्ट्रेटेड करने के लिए, तो हेम्स सीरम एसिड टेस्ट, इसको भी जो है लो टेम्परेचर पे इसका डेमोन्स्ट्रेशन करते हैं, यानी कि हम इसको डिटेक्ट करने के लिए हेम्स सीरम एसिड टेस्ट लगाया जाता है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बट कहाँ कब लगाया जाता है, एट लो टेम्परेचर पे। ये हमारा हो गया ओवरऑल Hemolytic Anemia के बारे में। आपको कुछ कंफ्यू कुछ कंफ्यूजन रहा हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हो, और भी ऐसे वीडियो है जो आपको उसमें कंफ्यूजन हो तो आप मुझसे शेयर करें, मैं कोशिश करूंगी कि आपको उसका भी वीडियो बना के दूं। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। आज का हमारा टॉपिक है Hemolytic Anemia कंप्लीट हो चुका है।